Good morning students. Student, today I am teaching you chapter number 10 in your EVS book. Chapter number 10 is food we eat. So students, आज हम पढ़ेंगे आपके चैप्टर नंबर 10 में फूड के बारे में, भोजन के बारे में कि किस तरीके का भोजन हमें खाना चाहिए और किस तरीके का भोजन हमें खाना नहीं चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको टाइप्स ऑफ फूड भी आ, पढ़ने को देख मिलेगा, ठीक है ना। और इसके अलावा हमें फूड्स कहाँ कहाँ से मिलते हैं, मतलब कि फूड के सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, ये भी हम आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। So let's start this chapter. Firstly देखिए आपको ऊपर ही ऊपर दिया गया है, Janvi invited some of her friends for a get together at her place. They all belong to different backgrounds, so there was a variety of dishes prepared. Raghav was from Punjab and he liked Rajma Chawal. Pratik was a Bengali and loved to eat fish curry with rice. Dal Bati was Rupali's favorite as she was from Rajasthan. So आपको यहाँ पर बताया गया है कि एक ज-, आ, कि जानवी ने, आ, अपने कुछ फ्रेंड्स को क्या किया है, बुलाया है घर पर, ठीक है, गेट टुगेदर के लिए बुलाया है अपने घर पर। और, और वो जो उसके सारे फ्रेंड्स हैं वो सभी अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं। जैसे कि राघव जो है वो पंजाब का है और प्रतीक जो है वो बंगाल का है और जो रूपाली है वो राजस्थान की है। साथ ही इसमें आपको ये भी बताया गया है कि जैसे वो अलग-अलग स्टेट के हैं तो उनके जो फेवरेट फूड है, मतलब कि वो भी अपने स्टेट के अकॉर्डिंग है। That means कि हर हमारा जो, आ, हमारी जो इंडिया है, इंडिया के अंदर ह-, जितने भी स्टेट हैं सभी जगह पर अलग-अलग तरीके के भोजन को पसंद किया जाता है। सभी जगह सेम भोजन नहीं खाया जाता, मतलब सेम फूड ईटिंग नहीं की जाती है, बल्कि, आ, different types of food prepare किए जाते हैं और, आ, उन्हें खाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी आपको बताया गया है कि जैसे पंजाब के जो होते हैं, जो पंजाब में, आ, मोस्ट लाइक करते हैं, आ, फूड में, वो है राजमा चावल। उसी तरह से जो बंगाल का है तो बंगाल में है फिश करी और राइस। उसी तरीके से आपको बताया गया है कि राजस्थान में भी क्या मोस्टली खाया जाता है, दाल बाटी। तो इस तरीके से, आ, डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिशेज हमें देखने को मिलती है। अच्छा, नेक्स्ट है आपका यहाँ पर ट्यूनअप। ट्यूनअप में आपको दिया गया है name three, uh, edible things that we get from. अब आपको यहाँ पर थ्री एडिबल थिंग्स लिखनी है, से, अ, सेल्फ ही कि एनिमल से आपको तीन कौन सी वो चीज़ें मिलती हैं और प्लांट से कौन सी मिलती है, ठीक है ना। तो ये आपको सेल्फ करना है। नेक्स्ट टॉपिक आता है अब हमारा फूड। अब हम पढ़ेंगे फूड के बारे में। Food is the basic requirement for survival. It gives us energy to do work and play. Second, helps in growth. Third, keeps us healthy by fighting with disease and by repairing worn out cells the body.
अब यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि जो फूड है वो हमारी क्या है, बेसिक रिक्वायरमेंट है। मतलब कि अगर हमें अपना जीवन जीना है तो हमें भोजन करना पड़ेगा। और क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि फूड से हमें क्या मिलता है, फूड से हमें एनर्जी मिलती है ताकि हम अपना वर्क कर सकें, हम प्ले कर सकें। साथ ही साथ हमारी हेल्प करता है वो हमारी ग्रोथ में। हम पहले छोटे बच्चे होते हैं, फिर उसके बाद थोड़े बड़े होते हैं, फिर बड़े होते हैं, फिर बड़े होते हैं, तो ये हमारी ग्रोथ हो रही है। और ये ग्रोथ करने के लिए कौन हमारी हेल्प कर रहा है? फूड। मतलब कि हम जो भोजन, हम जो फूड ईटिंग कर रहे हैं, उसी की वजह से हम अपनी ग्रोथ करते हैं। नेक्स्ट है आपका keep us healthy and fighting with disease. और जब अगर हम बीमार हो जाते हैं तो हमारे जो डिजीज़ होती है उससे हमें फाइटिंग करने की में कौन हेल्प करता है? फूड हेल्प करता है। क्योंकि फूड, अगर हम अच्छा भोजन खाएंगे, स्वस्थ, साफ स्वस्थ भोजन खाएंगे तो हम स्वस्थ रहेंगे, ठीक है, हेल्दी रहेंगे। और अगर हम हेल्दी रहेंगे तो हमें किसी भी टाइप्स की बीमारी, डिजीज़ नहीं होगी। और कभी अगर हमें चोट लग जाती है तो देखा होगा आपने कि वो चोट भी रिपेयर होती है धीरे धीरे। अगर हम हेल्दी फूड खाएंगे तो हमारी जो चोट है जो हमें लग जाती है कभी कभार खेलते खेलते, तो वो भी हमारी बॉडी की जो सेल्स है वो रिपेयर अच्छे से कर लेती है, क्योंकि हमने क्या खाया है, हमने हेल्दी फूड खाया है। और अगर हम हेल्दी फूड नहीं खाएंगे तो हम बीमार भी ज़्यादा रहेंगे। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है हमारा न्यूट्रिएंट्स। अब हम पढ़ेंगे न्यूट्रिएंट्स के बारे में कि न्यूट्रिएंट्स होते क्या हैं। ओके, तो nutrients are the useful substance present in the food. Nutrients जो कि यूजफुल सब्सटेंस है जो कि हमारे भोजन में प्रेजेंट होते हैं। They are very essential in our meals in the right amount for our overall development. और वे हमारे भोजन में हमारे, हमारा जो ग्रोथ होती है, हमारा जो विकास होता है, उसके लिए आ, सही मात्रा में बहुत ज़्यादा आवश्यक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब balance diet contains all nutrients in the right proportion. एक जो संतुलित आहार होता है, that means कि जो बैलेंस डाइट होती है उसमें सभी पोषक तत्व सभी सही अनुपात में होने चाहिए। मतलब कि जो बैलेंस डाइट है उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो हम डाइट हम ले रहे हैं उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसका जो अनुपात होता होता है वो सही होना चाहिए बिल्कुल, ठीक है, तभी वो हमारी क्या कहलाएगी, बैलेंस डाइट कहलाएगी। The nutrients are carbohydrate, proteins, fats, vitamins and minerals. अब न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से होते हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, मिनरल और विटामिन्स, ये सब क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं। ओके, फर्स्ट हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट के बारे में। Carbohydrates and fats are called energy giving food. जो कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, एनर्जी गिविंग फूड कहा जाता है। As they give us energy to work and play, fats give us more energy than carbohydrates. ठीक है, अब यहाँ क्या बता रहा है आपको कि ये हमें क्या देती है, एनर्जी करने, वर्क करने के लिए एनर्जी देते हैं, क्या, कार्बोहाइड्रेट और फैट। ठीक है, इसलिए हमारे भोजन में क्या होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट और फैट भी होना चाहिए। But too much of fat make us obese Potatoes, wheat, bread, sugar and rice contain carbohydrates. Ghee, butter and oil contain fats. अब यहाँ पर आपको कहा गया है कि जो आपका जो फूड है उसमें कार्बोहाइड्रेट और फैट होना ज़रूरी है, क्योंकि वो एक तरीके से क्या है, एनर्जी गिविंग फूड है और ये हमें वर्क करने के लिए एनर्जी देता है, ठीक है। बट अगर हम ज़्यादा मात्रा में फैट, फैट्स को लेते हैं या कार्बोहाइड्रेट्स को लेते हैं फूड के ज़रिए, तो हम कैसे हो जाएंगे, मोटे हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, जो हमारे लिए हार्मफुल है। और ये जो फैट है और कार्बोहाइड्रेट है वो किस किस में पाया जाता है, potato, wheat, bread, sugar and rice, इस सब में तो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। और घी, बटर एंड ऑयल में क्या पाया जाता है, फैट्स पाए जाते हैं, ठीक है। आपको देखिए यहाँ पर फूड की पिक्चर भी दे रखी है। हाँ, ओके, नेक्स्ट हम आते हैं प्रोटीन्स पर। Proteins are body building food. जो प्रोटीन है वो क्या कहलाता है, body building food. They help in grow our growth and keep us strong. और ये हमारी हेल्प करता है ग्रोथ करने में और हमें स्ट्रॉन्ग बनाने में। Pulses, eggs, beans, meat and fish are some protein rich food items. ठीक है, अब यहाँ पर आपको प्रोटीन के आइटम्स बताए गए हैं कि प्रोटीन हमें किस किस से मिलता है। प्रोटीन हमें मिलता है पल्सेस, दालों से, एग से, बीन्स से, मीट से और फिश से। इन सब में क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा vitamins and minerals. Vitamin and minerals are protective food. और विटामिन और मिनरल को क्या कहा जाता है, प्रोटेक्टिव फूड कहा जाता है। They fight against disease and keep us healthy. और ये क्या करते हैं विटामिन और मिनरल्स, ये विटामिन और मिनरल्स हमारी डिजीज से फाइट करने में हेल्प करते हैं और हमें हमेशा हेल्दी बनाए रखते हैं। Fresh fruit and vegetables contain vitamins and minerals. They are needed in less quantity. अब यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो फ्रेश फ्रूट्स होते हैं और वेजिटेबल्स होते हैं उन सब में क्या पाया जाता है, उन सब में विटामिन्स और मिनरल्स पाया जाता है। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा सबको कि न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं और न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से होते हैं। Carbohydrate, fat, protein, vitamin and mineral, ये सब न्यूट्रिएंट्स होते हैं। कार्बोहाइड्रेट फैट को एनर्जी गिविंग फूड में लिया जाता है, प्रोटीन्स को बॉडी बिल्डिंग फूड में लिया जाता है और विटामिन एंड मिनरल्स को प्रोटेक्टिव फूड में लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा we must include a lot of water in our daily diet. It helps in the proper functioning of the body. Okay, तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि जिस तरीके से हमें फूड की नीड होती है ग्रो करने के लिए, ग्रोथ करने के लिए, वर्क करने के लिए, उसी तरीके से हमें अपने डेली रूटीन में डाइट के साथ साथ वाटर को भी यूज़ करना चाहिए। अगर हम जितना ज़्यादा पानी पियेंगे उतने ज़्यादा स्वस्थ रहेंगे। किस तरीके से? क्योंकि ये जो वाटर होता है ये हमारे बॉडी के अंदर जाकर जो हमारा भोजन होता है उसको पचाने में है, ठीक है, उसको डाइजेस्ट करने में हमारी हेल्प करता है। स्टूडेंट्स, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है सोर्सेज ऑफ फूड। अब हम पढ़ेंगे कि फूड हमें कहाँ कहाँ से मिलता है, मतलब कि हमें फूड कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है। We get food from two sources. अब फूड के टू सोर्सेज बताए गए हैं आपको कि दो जगह से हमें फूड मिलता है, जैसे कि फर्स्ट है प्लांट्स, सेकंड है एनिमल्स। तो हमें फर्स्टली जो फूड मिलता है वो किससे मिलता है? प्लांट से, ठीक है। तो हम प्लांट के बारे में पढ़ेंगे, प्लांट सोर्सेज के बारे में। We eat different parts of the plants as food. हम प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स को फूड के रूप में यूज़ करते हैं, ठीक है। कैसे? We eat the leaves of lettuce, spinach, mint, coriander and cabbage, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब आप सब्जी खाते सब्जी आ, सब्जी खाते हैं तो सब्जी में आ, बहुत सी सब्जियां कैसी होती है? लीव्स की होती हैं, तो वो प्लांट की लीव्स ही तो होती हैं, है ना। तो इस तरीके से हमें प्लांट से लीव्स के ज़रिए फूड मिलता है। अब आपको यहाँ पर एग्जाम्पल में देखिए, आपको सब बता रखा है कि स्पिनच हो गई, पालक हो गई आपकी, कोरिएंडर धनिया हो गया, कैबेज, पत्ता गोभी हो गई, ये सब क्या है? ये सब पार्ट हैं किसके? प्लांट के, जिसको हम आ, खाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका carrot, radish, beetroot and turnip are roots. और इसी तरीके से जो प्लांट्स की जो रूट्स होती है उसको भी हम यूज़ में लेते हैं, जैसे गाजर हो गई आपकी, मूली हो गई, ठीक है। तो जो गाजर और मूली होती है वो क्या होती है? एक तरीके से प्लांट्स की रूट में मिलती है, तो प्लांट्स के रूट का पार्ट होता है ना वो, तो उसको भी हम भोजन में लेते हैं। नेक्स्ट पेज पे हम आएंगे। We eat the stems of sugar cane, potato, ginger and onion. इसी तरीके से जो प्लांट्स में स्टेम वाला पार्ट होता है, जैसे कि शुगर केन, गन्ना हम खाते हैं, तो गन्ना प्लांट का कौन सा पार्ट होता है? स्टेम वाला पार्ट होता है, तो उसको भी हम अपने फूड में यूज़ में ले रहे हैं। शुगर केन के अलावा पोटैटो, जिंजर एंड ऑनियन, इनको भी हम यूज़ में लेते हैं। The next point है आपका cauliflower and broccoli are flowers. अब फ्लावर्स वाला पार्ट कौन सा हो गया इसमें प्लांट का? जो फ्लावर वाला पार्ट होता है, जैसे कि आपको फॉर एग्जांपल यहाँ पर बताया गया, जैसे कॉलीफ्लावर हो गया और ब्रोकली हो गया, ये हम इसको भी हम वेजिटेबल में यूज़ में लेते हैं, तो ये प्लांट का फ्लावर वाला पार्ट है। We eat fruits like, अब प्लांट में फ्रूट्स भी होते हैं, जैसे apple, papaya, banana, tomato, mango, ये सब फ्रूट्स होते हैं और इनको भी हम खाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमें जो प्लांट है उसके डिफरेंट पार्ट से हमें कुछ ना कुछ मिलता ही है फूड के रूप में। अब देखेंगे हम rice, wheat, pulses are seeds. अब सीड्स के रूप में भी हम इसको लेते हैं। नेक्स्ट है आपका plant also give us. Plants हमें स्पाइसेस भी देता है, इसके अलावा मेडिसिन देता है, बेवरेज देता है और ऑयल वगैरह भी हमें प्लांट से ही मिलता है।
ओके, नेक्स्ट आता है हम, अभी तो हमने पढ़ा प्लांट सोर्सेज के बारे में, अब हम पढ़ेंगे एनिमल सोर्सेज के बारे में। एनिमल सोर्सेज किस तरीके से? Animals also provide us with many food items. Animals हमें कई तरीके के फूड आइटम प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि मिल्क हो गया, एग हो गया, हनी हो गया और मीट हो गया। ओके, फॉर एग्जांपल हम देखेंगे milk. Cow, goat, sheep and camel are some animals that give us milk. जो काउ होती है, गोट, शिप, कैमल, ये सब हमें क्या देते हैं? मिल्क देते हैं। ठीक है, milk is a complete food and is use to make cheese, curd, paneer, butter and ghee. जो मिल्क है उसे क्या कहा गया है? उसे कंप्लीट फूड कहा गया है। ओके, तो आप सबको याद रखना है कि मिल्क क्या होता है? कंप्लीट फूड होता है। ठीक है, और मिल्क से कई सारी चीज़ें भी बनती है, जैसे चीज़, कर्ड, पनीर, बटर, घी, इन सबको हम अपने खाने में यूज़ में लेते हैं। इसी तरह से नेक्स्ट है आपका एग्स। एग्स हमें किससे मिलते हैं? हैन, डक्स एंड गीज। ठीक है, ये हमें क्या देती हैं? ये हमें सब एग्स देते हैं। ठीक है, और इनके एग्स को हम यूज़ में लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा honey. Honey bees collect nectar from flowers and convert it into honey in their honey comb. अब जो हनी बी होती है वो हमें, हनी बी भी एनिमल्स में आती हैं, तो हनी बी हमें क्या बना के देती है? हनी बना कर देती है, शहद बना के देती है। ठीक है ना, तो हम शहद को भी अपने फूड में यूज़ में लेते हैं। नेक्स्ट है meat. Goat, hen and fish are sources of meat. और जो मीट का सोर्सेज है, जो मीट है वो किससे मिलता है? गॉट से, हैन से और फिश से। ठीक है, तो इस तरीके से प्लांट्स और एनिमल्स क्या हैं? सोर्सेज ऑफ फूड हैं। अपना नेक्स्ट टॉपिक है अब डाइवर्स ईटिंग हैबिट। अब हम पढ़ेंगे ईटिंग हैबिट्स के बारे में। Different people with different eating habits are known by different names. ठीक है, अब जो अलग-अलग लोग हैं वो अलग-अलग तरीके से भोजन को खाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो अलग-अलग लोग हैं वो अलग-अलग किस तरीके से भोजन को खाते हैं, उनको नाम दिया गया है पर्टिकुलरली, जैसे कि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन। अब वेजिटेरियंस कौन होते हैं? जो वेजिटेरियंस होते हैं ईट ओनली प्लांट प्रोडक्ट, वो हमेशा क्या खाते हैं? वो हमेशा प्लांट प्रोडक्ट ही यूज़ में, भोजन में लेते हैं। नॉन वेजिटेरियन जो होते हैं वो eat meat along with plant product, वो प्लांट प्रोडक्ट के अलावा अपने भोजन में मीट को भी यूज़ में लेते हैं। एग्स, मीट वगैरह ये भी वो साथ ही साथ यूज़ में लेते हैं, इसलिए वो क्या कहलाते हैं? नॉन वेजिटेरियन कहलाते हैं। तो आपको डिफरेंसेस समझ में आ गए वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन के। वेजिटेरियंस वो होते हैं जो सिर्फ अपने ईट में प्लांट प्रोडक्ट लेते हैं, वो वेजिटेरियन होते हैं। और जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो प्लांट प्रोडक्ट के अलावा वो मीट और एग्स का भी यूज़ करते हैं। Our eating habits depend upon these factor. हमारी जो ईटिंग हैबिट्स है वो डिपेंड करती है इन फैक्टर्स पे। तो हमें देखिए कौन कौन से फैक्टर बताए गए हैं।
फर्स्ट है आर एज एंड लाइकिंग, हमारी एज के अकॉर्डिंग और हमारी पसंद के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है आर ट्रेडिशन एंड कल्चर, हमारे ट्रेडिशन और कल्चर के अकॉर्डिंग भी हमारी food habits, eating habits depend करती है। मनी वी हैव, हमारे पास कितना मनी है उसके अकॉर्डिंग भी, अगर ज़्यादा है तो हम बहुत ज़्यादा खर्चा करते हैं खाने पीने में, हम जंक फूड्स ज़्यादा यूज़ में लेते हैं, इस तरीके से मनी पे भी डिपेंड करता है हमारा ईटिंग हैबिट, ठीक है। नेक्स्ट है प्लेस वेयर we live, और हम कहाँ रहते हैं उसके अकॉर्डिंग भी हमारी ईटिंग हैबिट डिपेंड करती है। Staple foods is eaten popularly in an area and is generally eaten every day. Let us now about the staple food of some places. अब आपको यहाँ पर स्टेपल फूड्स के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं हम स्टेपल फूड के बारे में। फर्स्ट पॉइंट हमें दिया गया है, people living in coastal areas like Kerala and West Bengal eat lot of rice and fish. जो पीपल कोस्टल एरियाज में रहते हैं जैसे कि केरला और वेस्ट बंगाल, वो मोस्टली क्या खाते हैं, वो राइस और फिश खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। नेक्स्ट है मक्के की रोटी, सरसों का साग, राजमा चावल आर रिलीज्ड इन पंजाब। इसी तरीके से पंजाब के जो लोग हैं वो ज़्यादातर क्या खाना पसंद करते हैं, मक्के की रोटी, सरसों का साग, राजमा चावल। ये उनकी लाइक के अकॉर्डिंग है कि उनकी ये वहाँ के लोगों की ज़्यादा मोस्टली फेवरेट डिश मानी जाती है। इसी तरीके की राजस्थान में मानी जाती है दाल बाटी चूरमा। राजस्थानी लोग ज़्यादातर क्या खाना पसंद करते हैं, दाल बाटी चूरमा। Thepla, dhokla and khakhra are enjoy in Gujarat. और इसी तरीके से गुजरात में क्या खाने को मिलता है मोस्टली, थेपला, ढोकला और खाखरा। ओके, तो इस तरीके से अलग-अलग स्टेट की आपको अलग-अलग डिशेस बताई गई है। Find out about some more typical food items eaten in different places across the country. अब नेक्स्ट आपको बताया गया है from fields to plates. Let us now about the journey of food. अब हम पढ़ेंगे जर्नी ऑफ फूड कि किस तरीके से, अ, भोजन खेतों से होकर हमारे पास तक, हमारी प्लेट तक पहुंचता है, ठीक है। फर्स्ट है farmer grow crops in the field. जो फार्मर होते हैं वो क्रॉप्स को ग्रो करते हैं खेतों में। When it is ripe it is the harvest and sold in the wholesale market mandi. और फिर जब वो राइप हो जाती हैं, जब वो फसल तैयार हो जाती है तो उसको, उसकी कटिंग करके, उसको काट के और उसको स्टोर करके कहाँ तक पहुँचाते हैं, वो होलसेल मार्केट मंडी तक पहुँचाते हैं। Wholesalers and vendors buy the produ-, um, produce and we buy it from them. और फिर जो होलसेलर होते हैं वो उनसे उस प्रोडक्ट को ख़रीद लेते हैं और बाद में हमें वो बेच देते हैं। We cook the food items and enjoy with our family.
और उसी भोजन को हम बनाते हैं और अपनी फैमिली के साथ उस भोजन को इंजॉय करते हैं, फूड को इंजॉय करते हैं। We also get eggs, meat and milk from retailers who buy it from wholesalers. The farm owners sell these to the wholesalers. इसी तरीके से जो एग्स, मीट और मिल्क होता है ये भी हमें किससे मिलता है? ये जो फार्म ऑनर होते हैं ये होलसेलर को जाकर ये सेल करते हैं और फिर ये होलसेलर से हम रिटेलर के पास और रिटेलर से फिर ये हम परचेज करते हैं। ओके, तो we must not waste food, it is precious. तो इसलिए आपको कहा गया है कि हमें भोजन क्या नहीं करना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए आपको मैंने बताया ना किस तरीके से मतलब कि जो भोजन है वो हम तक पहुंचता है, फूड की जर्नी किस तरीके से होती है, तो इसमें सभी की मेहनत होती है, इसलिए हमें इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। ओके, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको देखिए मैंने आज चैप्टर में पूरे चैप्टर में क्या क्या पढ़ाया। पूरे चैप्टर में मैंने आपको फूड के बारे में बताया, न्यूट्रिएंट्स के बारे में बताए और सोर्सेज ऑफ फूड के बारे में बताया। इसके साथ ही साथ मैंने आपको यहाँ पर डिजर्विंग ईटिंग हैबिट्स बताई। नेक्स्ट हमारा था फील्ड्स टू प्लेट्स, मतलब कि किस तरीके से भोजन हमारा हम तक पहुँचता है। ठीक है, सो स्टूडेंट्स ये था आज का आपका चैप्टर। I hope कि आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। आप सभी बच्चे आज इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे, साथ ही साथ इस चैप्टर को इस वीडियो से समझेंगे भी सही।